परसों रात को काफी लेट लोकेश कनगराज साहब ने Raghav Lawrence के बर्थडे पे उनकी Benz Movie की अनाउंसमेंट की है। एंड इसमें अगर किसी को डाउट है तो मैं बता दूं कि दिलो दिमाग में कोई भी डाउट रखने की जरूरत नहीं है कि ये मूवी LCU का पार्ट है नहीं, ये 101% LCU का पार्ट है। तो लोकेश कनगराज साहब धमाके पे धमाके करते नजर आ रहे हैं। पहले LCU के ओरिजिन वाली शॉर्ट फिल्म पिल्लैयार सुली एंड अब Benz Movie. अब देखो ये LCU में है, इसको एक तरह से इस अनाउंसमेंट वीडियो के अंदर खुद लोकेश कनगराज ने ही कंफर्म कर दिया है। He said welcome to my universe master. तो अब इससे ज्यादा ऑब्वियस चीज और क्या ही चाहिए भाई। बाकी इस वीडियो में हमें LCU से जुड़े काफी सारी चीजें दिखी, जिनमें से कुछ चीजें अब लोकेश कनगराज का सिग्नेचर स्टाइल बन चुकी हैं LCU के कॉन्टेक्स्ट में। जैसे कैरेक्टर के अनाउंसमेंट टीजर में उसको किसी ना किसी खाने के साथ एसोसिएट करना, उसके साथ किसी एनिमल, बर्ड या फिर ऐसे ही किसी साइन से उसको रिप्रेजेंट करना। मास्क तो भाई लोकेश कनगराज साहब की फेवरेट चीजों में से एक बन गई है। यहां हम रोलेक्स वाला मीट क्लीवर भी नोटिस कर सकते हैं। एंड भाई ड्रग्स तो इस यूनिवर्स की सेंट्रल थीम है ही। बाकी रही बात यह कि Raghav Lawrence का ये जो कैरेक्टर है Benz, उसको डेड और अलाइव वांटेड क्यों दिखा के रखा गया है, क्या वो एक विलन है? तो ये बात भी बहुत ऑब्वियस है कि वो एक विलन है, क्योंकि अगर ध्यान से देखो तो LCU में जितने भी विलन हैं मेनली उन सभी के नाम ज्यादातर इंग्लिश वाले फैंसी नाम ही होते हैं, जैसे रोलेक्स, लियो एंड अब Benz. लेकिन जब बात हीरो की आती है तो नाम जो होते हैं वो नॉर्मल वाले ही होते हैं, जैसे दिल्ली, विक्रम एंड पार्थिबन वगैरह। एंड मोस्ट प्रोबेबली Benz जो है वो रोलेक्स का भाई हो सकता है या फिर कोई दूर का रिश्तेदार जो उसके कंपटीशन में अपना धंधा चला रहा है। रोलेक्स का साइन जहां स्कॉर्पियन है तो वहीं Benz का साइन ये कोबरा है। और हाँ, इस कोबरा के साथ संदनम का भी एक कनेक्शन है जो कि हमें आने वाले टाइम में पता चलेगा। और वो कहावत तो बहुत पुरानी है कि सांप का कांटा तो बच सकता है लेकिन बिच्छू का कांटा पानी नहीं मांगता, तो इसीलिए रोलेक्स बहुत ज्यादा खतरनाक है, सबसे ज्यादा। तो यहाँ पे Benz एंड रोलेक्स दोनों के बीच की कड़ी हमें देखने को मिलेगी। एंड एक बात कंफर्म है कि इस मूवी में रोलेक्स का कैमियो हमें देखने को मिलने वाला है 101%। एंड वो अकेला कैमियो इस मूवी का लेवल कहां से कहां लेके जाएगा हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। नहीं मतलब अंदाजा तो लगा सकते हैं। वैसे लोकेश कनगराज साहब ने एक और लाइन बोली थी टीजर के स्टार्टिंग में कि a warrior with a cause is the most dangerous soldier, जो कि वो Benz के हेलमेट को देख के बोल रहे हैं। तो मे भी ऐसा हो सकता है कि Benz पूरी तरह से एक नेगेटिव कैरेक्टर ना हो, बल्कि वो अपने किसी एक खास मकसद की वजह से लड़ रहा हो एंड मूवी के क्लाइमैक्स में वो नेगेटिव से पॉजिटिव साइड पे आ जाए। क्योंकि भाई LCU में लियो की जगह भी ऑलमोस्ट खाली हो चुकी है, क्योंकि विजय फुल टाइम पॉलिटिक्स में जा चुके हैं, तो लियो 2 कब बनेगी क्या मालूम। तब तक ऐसा तो है नहीं कि भाई यूनिवर्स की कहानी को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। तो ऐसे में हो सकता है कि लियो को लेकर जो ताना बाना बुना गया हो LCU में, उसमें से काफी कुछ चीजें Benz के हिस्से में आ जाएं। वेल let's see, आपको क्या लगता है इस टीजर के बारे में और मेरे इस वीडियो के बारे में? अपने विचार कमेंट्स में जरूर बताना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।